अज हम करने वाले हैं क्लास एर्थ का history का second chapter part 2 east india company begins trade in bengal हमने पहले पड़ा था कि east india company कि किस विचार से आई थी उनका 16rd logis ठीज थी उसके बाद जो है उन्होंने अपनी legislator कैसे change करें तो पहले ज्व इस्ट इंडिया company ती वो सिर्फ्ट or Tyl phones तो उन्होंने यहां पर फिर अपने उस administration system को धीरे धीरे कैप्चर करने लगे अब देखेंगे कि ट्रेड बेंगॉल में ट्रेड उनका कैसे बेगें हुआ फिर्स इंग्लिश फेक्टरी वस सेट अप उन्दी बेंक उफ देखेंगे अपनी पहली फेक्टरी जो बिटिश ने पहली फेक्टरी बनाई थी वो बनाई थी रिवर हुगली के पास 1651 और हुगली रिवर के पास क्यू बनाई थी उसका मेन कारण यह था क्योंकि ट्रेड इजी हो पाए क्योंकि देखो पहले के टाइम पे शिप्स ही सबसे जादा इंपॉर्टन फेक्टर हुआ गरती थी ट्रेड के लिए और कोई चीज नहीं हुआ गरती थी मतलब अगर हमने कहीं पर जाना है तो शिप्स जो means of transport अच्छा है वो शिप्स ही हुआ गरती थी क्योंकि प्लेंज वगेरा बहुत कॉसली पड़ती थी सेकिंडली थिंग हैवी मिटेरियल उनकी से नहीं ट्रांसपोर्ट हो सकता था जैसे जैसे उनका वेपार बढ़ता गया उन्होंने क्या करा ट्रेडर्स और मर्चंट्स को उनके आसपास की फेक्ट्री में सेटल करना स्टार्ट करा अब धीरे धीरे जो वहां के मुगल ओफिशल्स थे उनोंने मतलब उनको चाहे आप यह कह सकते हो धोका दड़ी से या पैसे खिला कर वहां की जमीदारी राइट्स ले लिये थे सास्के तीन मिले जिसके आसपास की अभी देखो सैटलमेंस ऩदिरहां हनोने मतलब अभी वह ट्रेड के LED के लिए अपना ट्रेड सेटलमेंस स्टार्ट हो रहे लेकिन अब जमीदारी मतलब एक ऐसा सिस्टम उनों ने स्टार्ट पकडना स्टार्ट कर दिया है जिससे वो जो फार्मर्स है प्रिजेंट्स है उनके उपर कंट्रोल कर सकें टूर लेटर इट वर अ जो इट वसके टेट लेटर गुरू इंटो इंटो इंटी ऑफ कलकटा और कॉलकटा अस नोन अस टूड़े अस प्रिजेट अपर्मान ग्रांटिंग दे कांपनी टू राइट टू ट्रेड अब देखो इन्होंने फरमान जारी कर दिया अस टाइम पे जो मुगल हुआ करते थे और इंज यह उन्होंने फरमान जारी करा फरमान होता क्या है एक तरीके से एक लैटर ठीक है एक ओफिशियल सब्सक्राइब जैसे हम उफिचिल्यों no-tis कहते हैं गवान्मंट आफ्ञ ठीक है मतलब जो ब्रेटिश ओफिशल्स हैं वह वह यहाँ पर ट्रेड करेंगे ठीक है मतलब वह उस जगह पे उस एरिया में आप ट्रेड गरेंगे वह भी डूटी फ्री डूटी फ्री का मतलब टेक्स नहीं उनके पास लगरें आप देखो कैसी मतलब उनकी सोच कितनी खतर privileges और जेड फर्मान for instance had great granted only the company the right to duty free but officials of the company who were carrying on the private trade on the side were expected to pay duty they this they refused to pay causing an ominous loss of the revenue of the bengal how could the nawab of bengal Murshid Ali Khan not protested अब यहां पर देखो दो चीजे थी उनकी तो trade free हो चुकी थी बट जो officials थे उनको कहीं ना कहीं जो और लोग थे उनको trade sorry tax pay गरना पढ़ रहा था तो इसकी वज़े से वहां पर भी एक crisis हो चुके थे मतलब वहां पर भी एक problem create हो गई थी ठीक है किसी को tax pay करने पढ़ रहे थे किसी को नहीं next how trade lead to battle अब trade battles में कैसे बदल गई मतला अभी तो वेपार हो रहा था और यह वेपार करने आये थे फिर यह battle कैसे करने लग गए लड़ाई यह लड़ाईयों में कैसे आ गए through the early 18th century the conflict between the company and the nwav of the bengal incentivized after the death of orange ape जब orange ape की death हुई तो सीधी सी बात है mughals कमजोर पड़ गे ठीक है उनके पास वैसे ही जो orange ape था वो लास्ट ऐसा empire था जिसने mughal empire को सम्हाल के रखा था उसके बाद ही जो British officials है या Britishers थे ठीक है East India Company थी वो हावी हुई India के उपर बंगाल नवाब ऐस्टेट देर पावर और अटनोमी अधे रिजिन पावर वर दूइं अधा था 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 मुर्षीद क्वाली खान वास फॉल्वादी खान और अली वर्दी खान और श्राजुद दॉला था नवाब अवाब फे पंगाल अब यहां पर फॉर्टिफिकेशन का मतलब क्या हो गया कि अपनी जो संपत्ती है अपनी जो एरिया है उसको बढ़ाना अब यहां पर जब सिराज दौला आए अलवर्दी खान आई ठीक है इन सब लोगों ने जो मुगल्स है उनकी थोड़ी पावर को रेक्स्टिक्टेट करना स्टार्ट करा ठीक है थोड़े से उनके उपर यह कह सकते हो कि रिक्स्टिक्शन लगाएं टैक्सिस के ठीक है और उनको मना करा कि आप जो ट्रेड है उसको थोड़ा सा ठीक ठीक से करो ठीक है एक यह कुझें थे कम्पनी अफ दिस साइट यह क्लें देखिव अफ इस अब इन्हों ने भी कुछ ऐसे स्टाप्स उठाए इन उनका हम आपको बहुत ज़ादा प्रॉफिट भी दे रहे हैं ठीक है अब इसके बीच में भी अगर आप हमारे साथ ऐसा करोगे तो फिर यह कैसे वर्क आउट करेंगी ठीक है उन्होंने कई लेटर्स भी लिखे जिसमें काफी डिस्ट्रीके से बोला गया था तो यह सब चीजे भी काफी ज्यादा उस वक्त हुमिलेट कर रही थी अब देको यहां पर एक और जेब करिण बिच तो जो पर आप एक यहां पर एक और जेब के बिचल आप है टाइम पे इनको थोड़ा सा easy हो चुके थे कि भाई चलो इहां का rules and regulation हो क्या है लेकिन उसके बाद जो उनके successors आए उनके साथ British officials की कुछ खासी बन नहीं रही थी खीचातानी काफी जादा चल रही थी अब उनको एक freedom में काम करनी की जादत हो चुकी थी अब वो freedom इनको मिलने ही पा रही थी तो यहां पर यह जो conflict चला मतलब यह जो थोड़ी भागा दौर थी यह lead करी battle of प्लासी को ठीक है फिर यह battle of प्लासी में convert हुई ठीक है बाकि हम इतना ही करेंगे next हम जो topics हैं next class में करेंगे thank you